hello doston, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम political theory concept and debate की आपकी एक यूनिट है समानता Equality. आज के इस वीडियो में हम आपकी इस यूनिट को पूरी तरह कवर करेंगे। इसमें मुख्य रूप से आपको अवसर की समानता और परिणाम की समानता, साथ में ही samtawad को समझना है। तो आज के इस वीडियो में हम जितने जो भी आपको टॉपिक इस यूनिट में पढ़ना है वो सारे के सारे टॉपिक इस वीडियो में कवर किए गए हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना ताकि सारी बातें आप समझ सकें। इस वीडियो में समानता के अंतर्गत आपको जो कुछ भी पढ़ना है नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत वो सारे टॉपिक कवर किए गए हैं। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना ताकि सारी बातें आप अच्छे से समझ सकें। अब दोस्तों डायरेक्टली समानता के अर्थ को समझने से पहले यहाँ पे कुछ वाक्य लिखे हैं, एक बार इन्हें आप पढ़ लो, इन्हें एक बार समझ लो। देखिए दोस्तों, जैसे कि ईश्वर ने सभी मनुष्यों को समान बनाया है, मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है, सभी मनुष्यों के खून का रंग एक जैसा होता है, सभी मनुष्यों पर दवाई का असर एक जैसा होता है। अब देखिए यहाँ पे ये जो वाक्य लिखे हैं, ये जो सेंटेंस लिखे हैं, ये क्या दर्शा रहे हैं? ये इनका कहने का मतलब ये है कि जितने भी मनुष्य हैं उन सभी को एक बराबर अधिकार प्राप्त होना चाहिए। यहाँ पर ये जो वाक्य लिखे हैं वो ये नहीं कह रहे कि सभी मनुष्य एक समान है या एक बिल्कुल एक बराबर हैं, वो ये नहीं कह रहे। यहाँ पर जो ये जो वाक्य हैं वो कह रहे हैं कि सभी मनुष्यों को एक बराबर अधिकार प्राप्त होना चाहिए। अब हम समानता के अर्थ को समझ समझेंगे तो काफ़ी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। समानता का अर्थ यह है कि सभी मनुष्यों को समान अधिकार प्राप्त होने चाहिए। समानता का अर्थ ये नहीं है कि आंख मींचकर सबको समान बना दिया जाए। अब यही बात उन वाक्यों में आपको समझाई जा रही थी। तो देखिए समानता का क्या अर्थ है, समानता की जो मीनिंग है वो ये है कि सभी व्यक्तियों को, सभी मनुष्यों को समान अधिकार प्राप्त हो, यही है समानता। समानता का अर्थ ये नहीं है कि सभी को हम एक बराबर मान लें, क्योंकि ऐसा नहीं होता। कुछ व्यक्ति योग्य होता है, कुछ व्यक्ति अयोग्य होते हैं, कुछ व्यक्ति ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, कुछ व्यक्ति कम बुद्धिमान होते हैं, कुछ व्यक्ति शारीरिक शारीरिक रूप से ज़्यादा बलशाली होते हैं, कुछ व्यक्ति शारीरिक रूप से थोड़े कमज़ोर होते हैं। तो इस तरह की आपको असमानता दिखेगी। तो समानता का अर्थ यही कहता है कि सभी मनुष्यों को, चाहे वो किसी भी तरह के हों, उन्हें एक बराबर अधिकार दो, यही है मेन समानता। ठीक है, समानता का अर्थ ये नहीं है कि हम सभी को एक बराबर मान लें। अब कुछ उदाहरण है, इस इन्हें इनके जरिए आप सारी बातें अच्छे से समझ जाएंगे। देखिए उदाहरण के लिए हम स्त्री पुरुषों में समान कार्य के लिए समान वेतन की मांग करते हैं। हम ये नहीं कहते कि किसी भी तरह का काम करने वाले सभी स्त्री पुरुषों का वेतन बराबर कर देना चाहिए। देखिए यहाँ पे जो समानता का अर्थ लिखा है वही हम डेली लाइफ में भी फॉलो करते हैं। जैसे कि हम उदाहरण के लिए हम मांग करते हैं कि समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए, चाहे वो कार्य स्त्री करे या चाहे वो कार्य पुरुष करे। जैसे कि मान लो एक नर्स है, ठीक है, एक नर्स है और एक डॉक्टर है। अब दो व्यक्ति हैं, एक एक नर्स है और एक डॉक्टर है। अब यहाँ पर हम ये नहीं कहते कि नर्स को भी उतना ही वेतन दिया जाए जितना डॉक्टर को दिया जाता है। हम यहाँ पर क्या कहते हैं कि एक बरा एक सेम मतलब जो समान कार्य है उसके लिए आप समान वेतन दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम ऐसा कहते हैं कि अगर दो डॉक्टर हैं, ठीक है, एक लेडीज़ डॉक्टर है और एक जेंट्स डॉक्टर है, तो अगर दोनों का कार्य सेम है तो दोनों को एक बराबर वेतन मिलना चाहिए, ये है समानता, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा उदाहरण से समझ सकते हैं। इस उदाहरण में बस मेनली यही आपको कहा जा रहा है कि हम ये मांग नहीं करते कि सभी को एक बराबर बना दिया जाना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि सभी को एक बराबर वेतन दिया जाएगा, चाहे वो छोटा काम करे, चाहे वो बड़ा काम करे, चाहे वो छोटे लेवल पर पोस्टेड व्यक्ति हो या बड़े लेवल पे। हम यहाँ पे मांग करते हैं बराबर अधिकारों की कि अगर दो बराबर पद के व्यक्ति हैं, बराबर पोस्ट के व्यक्ति हैं, तो दोनों का बराबर वेतन मिले, बराबर शक्तियाँ मिले। इसी प्रकार योग्यता, अनुभव और कर्मठता के आधार पर अलग-अलग व्यक्तियों को अलग-अलग पदों पर नियुक्त करना समानता के सिद्धांत के विरुद्ध नहीं होगा। अब देखिए समानता के सिद्धांत में क्या बातें शामिल हैं। अगर हम योग्यता अनुसार व्यक्तियों, व्यक्तियों में किसी पद या जो पोस्ट है उसका बंटवारा करते हैं योग्यता के अनुसार, तो ये समानता के सिद्धांत के विरुद्ध नहीं होगा। सिंपल सी बात है, आप देखिए यूपीएससी में क्या होता है, ठीक है, यूपीएससी में जिसकी हाई रैंक आती है, हालाँकि पहले वो चूज़ करते हैं कि उन्हें आईपीएस बनना है, आईएएस बनना है, लेकिन फिर भी नॉर्मली क्या है, जिसकी आई जिसकी रैंक हाईएस्ट आती है उसे आईएएस का पद दिया जाता है, जिसकी रैंक आईएएस से कम आती है तो थोड़ी, तो उसे आईपीएस की रैंक मतलब आईपीएस के तौर पर चुन लिया या उसको पोस्ट दे दी जाती है। तो यहाँ कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि देखो यूपीएससी तो सभी ने पास कर लिया, मान लो जितने भी व्यक्ति रहे होंगे, मान लो हज़ार व्यक्ति हैं तो हज़ार व्यक्ति ने यूपीएससी का सिविल सर्विस का एग्जाम मान लो पास कर लिया, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि उन सभी को एक बराबर पद दे दिए गए, सभी को आईएएस बना दिया गया, ऐसा नहीं हुआ। क्या हुआ यहाँ पर, यहाँ पे योग्यता देखी गई कि किसकी कितनी रैंक आई है, तो ये जो योग्यता देखकर जो पोस्ट आवंटित की गई, जो पद का बंटवारा किया गया या पदों की जो नियुक्ति की गई, वो समानता के सिद्धांत के विरुद्ध नहीं होगा, बल्कि समानता के सिद्धांत के अंदर ही है ये, इसे हम समानता के विरुद्ध नहीं मानेंगे। I hope थोड़ी सी बातें आपको समझ में आई होंगी। तो आप इस तरह समझ सकते हैं कि समानता का अर्थ, जो समानता शब्द है यहाँ पर, ये समानता का अर्थ ये है कि समान अधिकार दिए जाएं, ठीक है, किसी के साथ भेदभाव ना हो, ठीक है। इस समानता का अर्थ ये नहीं है कि हम सभी को एक बराबर मान लें, ठीक है। तो यहाँ तक अभी हमने समानता का हल्का सा एक आइडिया ले लिया, समानता होता क्या है, समानता का अर्थ आपको मैंने काफ़ी काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। I hope यहाँ तक आपको समानता का जो शब्द है ये ये क्लियर अच्छे से हो गया होगा। कम शब्दों में कहा जाए तो सबको बराबर अधिकार मिले, यही है समानता, ठीक है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं, अब हम बात करते हैं समानता के आयामों की। दोस्तों यहाँ पर देखिए समानता के आयाम को समझने से पहले हो सकता है थोड़ा सा मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको बता रहा हूँ, आपको एक्स्ट्रा लगे, लेकिन फिर भी ये आपके टॉपिक का ही एक हिस्सा है। देखिए समानता के आयाम को समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आखिर समानता की मांग शुरू कैसे हुई, यानी कि आखिर मतलब क्या रीज़न था शुरू होने के पीछे। देखिए समानता की जो मांग थी ना वो स्वतंत्रता के आने के बाद की गई। देखिए क्या हुआ, जब आधुनिक युग आया, जब उदारवाद की विचारधारा विकसित हुई, तो उसने क्या किया, उसने स्वतंत्रता की मांग की, उसने आज़ादी की मांग की। आज़ादी ऐसी हो जिसमें सरकार कम से कम हस्तक्षेप करे, और कम से कम हस्तक्षेप करे, पूंजीवाद शामिल हो, पूंजीवाद के तहत कंपटीशन हो और स्वतंत्रता प्राप्त हो। तो अब समाज में ऐसा ही हुआ, आधुनिक युग में स्वतंत्रता आई और स्वतंत्रता के कारण क्या हुआ, विषमता आ गई समाज में। विषमता मतलब आ, समाज में गरीब और अमीर के बीच का जो अंतर था वो बढ़ गया और असंतुलन बढ़ गया। मतलब अब समाज में बहुत ज़्यादा चीज़ें असंतुलित हो गई, कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब हो गए, कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा अमीर हो गए, ठीक है। तो मतलब जो असंतुलन था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, अंतर बढ़ गया लोगों के बीच में। कुछ लोगों के पास देश की आधी संपत्ति आ गई और अधिकतर लोग गरीब हो गए। तो मतलब असंतुलन या विषमता, इनइक्वालिटी, असमानता काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी स्वतंत्रता के आने के बाद। अब इसी असमानता को दूर करने के लिए, इस असमानता को, विषमता को दूर करने के लिए समानता की मांग की गई। I hope ये थोड़ा सा आपको अच्छा लगा होगा, यहाँ पे जानकारी आपको अच्छी जानकारी मिली होगी कि असमानता की समानता की मांग क्यों की गई। जो असमानता थी इसको मिटाने के लिए समानता की मांग की गई थी। हालाँकि समाज में अलग-अलग तरह के जो भेदभाव थे उसको ख़त्म करने के लिए भी समानता की मांग की गई थी। ये तो हल्का सा एक आइडिया दिया आपको। अब हम बात करते हैं समानता के आयामों की। देखिए दोस्तों, समानता के मुख्य रूप से यहाँ पे तीन आयाम आपको पढ़ने हैं, कानूनी समानता, राजनीतिक समानता और सामाजिक आर्थिक समानता। अब ये क्या है, कैसे है, सारी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। कानूनी समानता, देखिए जो समानता की जब मांग की गई थी ना, तो वो कानूनी रूप में ही की गई थी एक तरह से। यह अर्थ कि समाज में सभी व्यक्तियों को जन्म, दैहिक या मानसिक क्षमताओं तथा अन्य भिन्नताओं के बावजूद समान कानूनी अधिकार प्रदान करना। देखिए कानूनी समा कानूनी समानता का अर्थ ये है कि जब हम सभी को बिना किसी भेदभाव के एक समान कानूनी अधिकार दे देते हैं तो उसको कहेंगे कानूनी समानता। जैसे कि मान लो किसी भी व्यक्ति के साथ गलत होता है तो हर व्यक्ति, चाहे वो कि कोई गरीब व्यक्ति हो चाहे वो अमीर व्यक्ति हो, वो अदालत जा सकता है और कानूनी कार्यवाही लड़ सकता है या कर सकता है, जिसने उसका मतलब जिस, जिसने उसके साथ गलत किया है उसके खिलाफ। तो ये हुआ समान कानूनी अधिकार। मतलब जब हम सभी व्यक्तियों को एक बराबर के कानूनी अधिकार दे देते हैं तो हम कहते हैं कि वहाँ पर कानूनी समानता है। जैसे कि मान लो समाज में भिन्नता है, कोई वर्ग अमीर है, कोई गरीब है, जातियां हैं कई सारी, ठीक है, कई सारे लोग अछूत माने जा रहे थे बहुत लंबे समय पहले से, तो उनके साथ लंबे समय से मतलब भेदभाव होता आया था। तो हम इन सभी जो भेदभाव के जो मतलब तरीके थे, इन सभी को दूर रखते हुए, जो आधार थे भेदभाव के, इन सभी को दूर रखते हुए, चाहे वो किसी भी तरह मतलब कोई भी व्यक्ति हो, चाहे उसका जन्म किसी भी परिवार में हुआ हो, चाहे अमीर परिवार का व्यक्ति हो, चाहे गरीब परिवार का व्यक्ति हो, चाहे वो किसी भी जाति से संबंधित हो, चाहे वो मतलब किसी भी तरह की मानसिक अवस्था का व्यक्ति हो, तो इन सभी जो भिन्नताएं हैं, ये जो अंतर, इन सभी इन सभी को मतलब परे रखते हुए, इन सभी को दूर रखते हुए जब हम एक बराबर कानूनी अधिकार देते हैं तो इसी को कहते हैं कानूनी समानता।
कानून के समक्ष सभी बराबर हैं, ये भी आता है कानूनी समानता में कि कानून के आगे सभी बराबर हैं, कोई अमीर या कोई गरीब या कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं है, ठीक है, कोई श्वेत या कोई अश्वेत नहीं है कानून के सामने, सभी बराबर हैं। परंतु गरीब व्यक्ति न्यायालय में मुश्किल से ही अपनी सफाई पेश कर पाता है। लेकिन हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कानूनी समानता होने के बावजूद गरीब व्यक्ति के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है कि वो अपनी सफाई पेश कर पाए अदालत में। अब कानूनी समानता किस रूप में आपके सामने आई, क्या इतिहास रहा है, तो इसको देखिए आप। देखिए दोस्तों, अगर हम कानूनी समानता के इतिहास की बात करें तो इतिहास में आपको कहीं भी कानूनी समानता देखने को नहीं मिलेगी। इसका आप उदाहरण ले सकते हैं मनुस्मृति। अब भारत में आप मनुस्मृति का उदाहरण ले सकते हैं कि इसमें क्या था, इसमें कुछ प्रावधान किए गए थे समाज के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं एक अपराध के लिए अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग सजा। जैसे कि मान लो चोरी है, अब मान लो एक ब्राह्मण व्यक्ति है जिसने चोरी की, ठीक है, तो उसके लिए अलग सज़ा होगी। मान लो चोरी ही है मतलब मुद्दा, लेकिन वो क्षत्रिय व्यक्ति ने की है तो उसके लिए अलग सज़ा होगी। और चोरी का ही मतलब इशू है और वो वैश्य संबंधित जो व्यक्ति रहा है वैश्य वर्ण से उसने किया है तो उसके लिए अलग सज़ा होगी। और वही चीज़ अगर शूद्र व्यक्ति ने की है तो उसके लिए वो चीज़ अलग होगी। मतलब अलग-अलग वर्ण के व्यक्तियों को एक ही अपराध के लिए अलग-अलग सज़ा देने का प्रावधान मनुस्मृति में किया गया था। तो ये एक तरह से कानूनी असमानता के ना होने का साफ तौर पर, सॉरी, कानूनी समानता के ना होने का साफ तौर पर एक यहाँ पे सबूत है। इसके साथ ही यूरोप में, यूरोप में अगर हम इतिहास देखें तो यूरोप में जो दास थे और जो स्वतंत्र जन थे इनमें समाज बटा हुआ था। तो जो स्वतंत्र जन थे इनको सभी तरह के अधिकार प्राप्त थे, लेकिन दास को बिल्कुल भी कानूनी अधिकार प्राप्त नहीं थे। इसके अलावा फ्रांस में, फ्रांस में क्या था, जो कुलीन वर्ग था, जो बहुत अमीर वर्ग, जो रईस वर्ग हुआ करता था, वो अपने खिलाफ सबूत पेश कर सकता था, ठीक है, अप, अपनी सफाई दे सकता था, एविडेंस सामने रख सकता था, लेकिन जनसाधारण को ऐसा करने का कोई अधिकार नहीं था। मतलब जनसाधारण के खिलाफ अगर मतलब कोई आरोप लगाया गया है तो वो इसके विरुद्ध कोई मतलब सबूत पेश नहीं कर सकता था। तो ये कानूनी असमानता के यहाँ पर कुछ उदाहरण हैं कि इतिहास में हम देखते हैं कि कानूनी समानता प्राप्त नहीं थी व्यक्तियों को, मनुष्यों को। इसके अलावा राजनीतिक समानता। अब राजनीतिक समानता क्या है? तो राजनीतिक समानता का अर्थ है नागरिकों के राजनीतिक अधिकारों की समानता। मतलब जो राजनीतिक जो नागरिक हैं, जब उनके पास एक बराबर राजनीतिक अधिकार हम दे देते हैं तो कहेंगे हम कि वो राजनीतिक समानता है। देखो, जब व्यक्तियों को राज पॉलिटिकल राइट्स प्राप्त हो, जैसे कि अमीर वर्ग पहले क्या था, जो कुलीन वर्ग था उसको बहुत बड़े सारे बहुत सारे अधिकार प्राप्त हुआ करते थे, राजनीतिक अधिकार। वो राजा का चयन में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाया करता था। कौन? कुलीन वर्ग, ठीक है। तो पहले तो असमानता थी, लेकिन राजनीतिक समानता के अंतर्गत आता है कि जितने भी नागरिक हैं, जितने भी व्यक्ति हैं, उन सभी को एक बराबर राजनीतिक अधिकार प्राप्त किया जाए, स्पेशली नागरिकों को जो देश के नागरिक होते हैं। जैसे कि एक व्यक्ति एक वोट, जैसे कि वोट देने का अधिकार है तो सभी को एक जो लेजिटिमेट उम्र जब उनकी हो जाती है सभी व्यक्ति को, जैसे जैसे कि भारत में अठारह वर्ष है तो सभी को अधिकार है कि वो वोट दे सकते हैं। और यहाँ पे वोट की वैल्यू भी बराबर है। जैसे कि मान लो जो अमीर व्यक्ति है, जो बहुत ज़्यादा करोड़पति व्यक्ति है, अगर वो वोट देगा तो उसका वोट की जो काउंटिंग है वो भी एक ही मानी जाएगी। और एक जो सबसे गरीब व्यक्ति है अगर वो वोट देगा तो उसकी वैल्यू भी एक वोट ही मानी जाएगी। तो यहाँ पे एक राजनीतिक अधिकार प्राप्त होते हैं, मतलब राजनीतिक अधिकार समान रूप से प्राप्त होते हैं राजनीतिक समानता में। इसके अलावा सभी व्यक्ति राजनीतिक पद प्राप्त कर सकते हैं। राजनीतिक समानता में ये भी होता है कि चाहे गरीब व्यक्ति हो, चाहे अमीर व्यक्ति हो, चाहे वो किसी भी जाति, किसी भी वंश या कोई भी लिंग का व्यक्ति हो, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो, ठीक है, वो व्यक्ति राजनीतिक पद प्राप्त कर सकते हैं, मतलब सांसद बन सकते हैं या कोई राजनीतिक दूसरा पद है, मंत्री बन सकते हैं, मिनिस्टर बन सकते हैं, कुछ भी जो भी राजनीतिक पद है वो प्राप्त कर सकते हैं। और विशेषाधिकार नहीं होता, कोई प्रिविलेज क्लास या कोई ऐसा नहीं होता कि कुछ लोगों के पास विशेषाधिकार हो, ऐसा नहीं होता, सभी के पास बराबर अधिकार होते हैं। अभी राजनीतिक समानता का क्या इतिहास रहा है इसको एक बार आप देख लो। तो राजनीतिक समानता की मांग कानूनी समानता की मांग के साथ ही शुरू हुई। देखो दोस्तों, जब शुरू शुरू में ना कानूनी समानता की मांग की जा रही थी कि की जा रही थी कि कानूनी समानता की मांग जब हो रही थी कि सभी को बराबर कानूनी अधिकार प्राप्त हो, तो उसी समय राजनीतिक समानता की भी मांग एक तरह से हो रही थी, क्योंकि पहले कानूनी समानता और राजनीतिक समानता में कोई खास अंतर नहीं था। ठीक है, उस समय जब किया जा रहा था कि कानूनी समानता हो तो उस समय राजनीतिक समानता और कानूनी समानता में कोई खास अंतर नहीं माना जाता था। तो इस रूप में कानूनी समानता की मांग शुरू हो, सॉरी, राजनीतिक समानता की मांग कानूनी समानता की मांग के साथ ही शुरू हो गई थी। उदारवादी सिद्धांत की विकसित अवस्था में राजनीतिक समानता को जनसाधारण के लोकतंत्रीय अधिकारों के रूप में पहचाना जाने लगा। सार्वभौमिक मत अधिकार, जैसे कि देखो दोस्तों, जब उदारवादी सिद्धांत सामने आया, जब ये विकसित हो गया, जब उदारवाद की विचारधारा थी, जब ये विकसित हुई, तो इसने मुख्य रूप से राजनीतिक जो अधिकार होते हैं वो प्रदान करने पर बल दिया, लोकतांत्रिक प्रणाली पर इसने बल दिया, जैसे कि सार्वभौमिक मत अधिकार। तो राजनीतिक समानता में एक उदारवाद की विचारधारा का एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है। देखिए, उदारवाद की जो विचारधारा थी वो क्या, वो किस पर बेस्ड है? वो मुख्य रूप से स्वतंत्रता पर ज़्यादा फोकस करती है। ठीक है, स्वतंत्रता हो और एक अवसर की समानता भी हो। देखिए देखिए नॉर्मली उदारवाद की जो विचारधारा है वो चाहती है कि माहौल लगभग एक जैसा हो और फिर खुला कंपटीशन हो, जिसमें राज्य जो जो सरकार है उसका कम से कम हस्तक्षेप और नागरिकों को ज़्यादा अधिकार प्राप्त हो। तो अब अब इसी की विकसित अवस्था में राजनीतिक अधिकार भी जनता को अधिक से अधिक प्रदान किए गए। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट हमारा है सामाजिक आर्थिक समानता। अभी सामाजिक आर्थिक समानता राजनीतिक समानता के और कानूनी समानता के कारण ही सामने आई है। देखिए क्या हुआ आगे चलकर कि देखिए लोकतंत्र की जो विचारधारा थी जिसने कानूनी समानता दी व्यक्तियों को, राजनीतिक समानता दी, अब इसमें पूंजीवाद शामिल हो गया। अब लोकतंत्र में जब पूंजीवाद शामिल हो गया तो इससे कई सारी सामाजिक आर्थिक समस्याएँ पैदा हो गई। कैसी समस्याएँ पैदा हो गई? जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि लोकतंत्र और पूंजीवाद के जब का जब मिलन हुआ तो इससे क्या हो गया, खुला कंपटीशन हुआ और जो कैपिटलिस्ट क्लास थी वो अमीर होती गई और जो गरीब लोग थे वो और भी ज़्यादा गरीब होते गए। गरीब वो इसलिए होते गए क्योंकि बहुत सारे लोग मजदूर बन गए या जो मजदूर थे उनकी दशा और भी ज़्यादा बेकार होती गई क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा था, लोग ज़्यादा थे, तो इनके पास जो पूंजीपति थे उनके पास ज़्यादा ऑप्शन हुआ करता था, तो वो कम वेतन में भी अधिक से अधिक काम लिया करते थे। तो समस्याएँ सामाजिक आर्थिक समस्याएँ समाज में बढ़ गई थी, अमीरी गरीबी का जो अंतर था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था और इसी सम, समस्या को दूर करने के लिए मांग किया गया सामाजिक आर्थिक समानता की। सामाजिक आर्थिक समानता का मतलब ये होता है रोटी, कपड़ा और मकान आपको उपलब्ध कराया जाए, ठीक है। जैसे कि आज आप सरकार देखेंगे, सरकार फ्री में या कम, बहुत ही कम पैसे पर या सब्सिडी के द्वारा आपको कई सारी चीज़ें उपलब्ध करवाती है, अनाज स्पेशली उपलब्ध कराती है, तो वो सामाजिक आर्थिक समानता का एक पार्ट आप उसे कह सकते हो। अब सामाजिक आर्थिक समानता है क्या? तो देखिए, सामाजिक कानूनी राजनीतिक समानता अपने मूल रूप में आरंभिक उदारवाद का नारा था। सामाजिक आर्थिक समानता का विचार समाजवाद के लक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किया गया। सबसे बड़ी बात देखिए, जो कानूनी और राजनीतिक समानता थी वो मुख्य रूप से उदारवाद की विचारधारा से जुड़ा हुआ है वो, ठीक है। कानूनी और राजनीतिक समानता का जो ये जो विचार है वो मुख्य रूप से उदारवाद की विचारधारा के अंतर्गत आता है, लेकिन ये जो सामाजिक आर्थिक समानता है ये, ये समाजवाद के अंतर्गत आती है ये विचारधारा। समाजवाद मुख्य रूप से जो विचारधारा है वही बल देता है सामाजिक आर्थिक समानता पर। पूंजीवाद की कमियों को दूर कर समाजवाद को बढ़ावा देना, ये जो समानता है सामाजिक आर्थिक, ये जो सोशल इकोनॉमिक, ये जो Equality है, ये पूंजीवाद की कमियों को दूर करके समाजवाद के विचारों को बढ़ावा देना चाहता है। सामाजिक आर्थिक समानता सबके लिए समान हिस्से की मांग नहीं करती। देखिए, मुख्य रूप से जो सामाजिक आर्थिक समानता ये ये नहीं कह रही कि सभी को एक एक बराबर हिस्सा दिया जाए, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिस जिनके पास पहले से ही रिसोर्सेज हैं, जिनके पास पहले से ही संसाधन हैं, तो उनके लिए ये मांग नहीं करती, ये बल्कि जो वंचित वर्ग है, जिस जो मतलब पिछड़ा हुआ वर्ग है, उनके लिए समानता की मांग करती है, उनको साधन उपलब्ध कराया जाए, ऐसी मांग इसके द्वारा की जाती है। सामाजिक आर्थिक समानता यह मांग करती है कि जीवन को सुखमय, सम्मानपूर्ण और उन्नत बनाने के साधन निर्धन और वंचित लोगों को, वर्गों को भी सुलभ कराए जाएं ताकि उनका शोषण ना हो। तो मुख्य रूप से जो सामाजिक आर्थिक समानता है ये मांग करती है कि जो वंचित वर्ग है, जो पिछड़ा हुआ वर्ग है, जो निर्धन वर्ग है, आप उसको कई सारे साधन उपलब्ध कराओ ताकि उनका शोषण ना हो सके। तो I hope यहाँ पर, यहाँ तक आपको जो समानता के आयाम थे वो समझ में आ गए होंगे, कानूनी, राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक समानता।
अब हम यहाँ पर परिणाम की समानता और अवसर की समानता को समझते हैं। तो देखिए दोस्तों, परिणाम की समानता भी क्या है, तो ध्यान से समझिए, बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। और यही कहूँगा अगर आप नोट डाउन कर सकें तो थोड़ा बहुत लिख लीजिए ताकि आप काफ़ी लंबे समय तक याद रख सकें। परिणाम की समानता, परिणाम की समानता यह मांग करती है कि समाज में आय, संपदा तथा अन्य सामाजिक वस्तुओं का पूरी तरह समान वितरण कर देना चाहिए ताकि मनुष्य मनुष्य में कोई भेद ना रहे, कोई मतलब असमानता ना रहे, सबको समान सुख, समान शक्ति और समान प्रतिष्ठा यानी कि समान रिस्पेक्ट प्राप्त हो। तो कुल मिलाकर कम शब्दों में कहा जाए तो परिणाम की समानता सम, यानी कि ये जो समानता है ये मांग करती है कि सभी व्यक्तियों को एक समान, मतलब जितनी भी चीज़ें एक समान रूप से वितरित कर दी जाए, उनका समान बंटवारा कर दिया जाए या सभी को एक बराबर स्थिति में ला दिया जाए, और ताकि सभी व्यक्तियों को एक जैसा शक्ति, एक जैसी प्रतिष्ठा वगैरह हासिल हो सके और इससे किसी में भेदभाव ना रहे। अब यहाँ पे बात को समझिए, आखिर परिणाम की समानता कह क्या रही है। यहाँ तक आपको हल्का सा इन चार लाइनों से समझ में आया होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, इससे आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखो, उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं, जैसे कि मान लो अभी परिणाम की समानता लागू नहीं हुई, एक समाज है, एक सोसाइटी है जिसका टोटल जो अर्निंग है, जो अर्थव्यवस्था है, वो सौ रुपये की है। ठीक है, समाज की जो टोटल इकोनॉमी है वो सौ रुपये की है, मतलब सौ रुपये का उत्पादन समाज में होता है और व्यक्तियों के पास टोटल सौ रुपये का, मतलब सौ रुपये ही व्यक्तियों के पास टोटल होते हैं, जितने भी व्यक्ति हैं उनके पास। अब एक समाज है जिसमें पाँच लोग हैं, पाँच लोग रहते हैं, ए बी सी डी और ई, ठीक है, और टोटल जो समाज है वो, वो उसकी अर्थव्यवस्था सौ रुपये की है। अब देखिए टोटल ये जो सौ रुपये हैं, अब इनमें से ए के पास बीस रुपये हैं वर्तमान समय में, और बी के पास दस रुपये हैं, और सी के पास पंद्रह रुपये हैं, डी के पास तीस रुपये हैं और ई के पास पच्चीस रुपये हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, हम देखते हैं कि भाई देखो असमानता बहुत है, बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है, किसी के पास दस रुपये हैं, किसी के पास तीस रुपये हैं, ये तो बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी है, असमानता है। तो यहाँ पे क्यों ना परिणाम की सम परिणाम की समानता, ये वाली जो समानता है, इसको लागू कर दिया जाए। और जब हम इसको लागू कर देंगे तब यहाँ पर क्या होगा, तो ये जो पैसे थे टोटल, ये जो अर्थव्यवस्था का जो टोटल इनकम थी, इसको हम बराबर बराबर बांट देंगे। जैसे कि ए के पास अब बीस रुपये आ गए, बी के पास बीस रुपये आ गए, सी के पास भी, डी के पास भी और ई के पास भी बीस रुपये आ गए। तो ये था परिणाम की समानता का एक अच्छा उदाहरण, जिससे आप समझ सकते हैं कि परिणाम की समानता क्या कहना चाहती है। ठीक है, परिणाम की समानता लागू जब होगी तो सबके पास बराबर संसाधन आ जाएंगे, सबके पास बराबर पैसा जो भी संसाधन है वो होंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं इसकी रियलिटी की, क्या क्या कमियाँ हैं इसकी, क्या चीज़ें कैसी होनी चाहिए, इसकी बात करते हैं। परंतु क्या यह संभव है, क्या यह तर्कसंगत होगा, मतलब सबको एक बराबर संसाधन दे दिए जाएं, क्या क्या ये संभव होगा? अलग-अलग मनुष्य अलग-अलग सामाजिक एवं पारिवारिक पृष्ठभूमि से संबंध रखते हैं।
माता पिता अपनी संतान को अत्यंत योग्य बनाने के लिए कठिन परिश्रम और त्याग करते हैं। जब सबको एक ही फल मिलेगा तो कोई किसी के लिए इतना त्याग क्यों करेगा? तो यहाँ पे बात को समझिए। देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, अगर हम नॉर्मली बात करें कि ये जो चीज़ परिणाम की समानता है, क्या इसे हम लागू कर सकते हैं? तो इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें अलग दिखाई देंगी, बहुत सारी कमियाँ दिखाई देंगी। वो आप ऐसे समझ सकते हैं कि देखो, जो जितने भी व्यक्ति होते हैं वो अलग-अलग परिवार से आते हैं, ठीक है, वो अलग-अलग बैकग्राउंड से आते हैं, तो उनकी थिंकिंग अलग है, वो उनकी योग्यताएँ अलग हैं। जो माता-पिता होते हैं वो क्या करते हैं, जो माता-पिता होते हैं वो अपने बच्चे को योग्य बनाने के लिए कठिन परिश्रम करते हैं। आप देखेंगे कई सारे आपको घर मिल जाएंगे जहाँ पर आ, जहाँ पर जो पिता है और जो माता है दोनों ही जॉब कर रहे हैं। वो दोनों ही जॉब क्यों कर रहे हैं? ताकि जो उनकी संतान है वो बहुत ज़्यादा योग्य बन सकें, ठीक है, इसलिए जॉब करते हैं ताकि पैसे आएँ और उनका अच्छे जगह बच्चों का एडमिशन हो जाए और उनका जो बच्चा है वो ज़्यादा योग्य बन जाए, और ज़्यादा योग्य बनेगा तो वो हाई पोस्ट पर या ज़्यादा अच्छे जगह वो सेटल हो जाएगा। तो इसलिए माता-पिता जो होते हैं वो अपनी संतान के लिए कठिन परिश्रम करते हैं और त्याग करते हैं। लेकिन यहाँ पे मतलब प्रश्न ये आता है कि जब सभी लोगों को एक बराबर फल मिलेगा, मतलब एक बराबर रिजल्ट मिलेगा, तो कोई इतना त्याग या परिश्रम या इतनी मेहनत क्यों करेगा? जब सभी माता-पिता को पता रहेगा कि भाई चाहे हम अपनी संतान को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाएं चाहे गवर्नमेंट में पढ़ाएं, उसकी नौकरी एक ही जगह लगनी है या उसको एक बराबर ही पैसे मिलने हैं, तो कोई इतनी मेहनत क्यों करेगा? ठीक है, आप बात को I hope समझ रहे होंगे। आगे पढ़ते रहिए, समझ में आएंगी सारी बातें। जब किसी को कोई पुरस्कार या सम्मान नहीं मिलेगा तो कोई इतना परिश्रम क्यों करेगा? और जब लोग परिश्रम नहीं करेंगे तो सामाजिक वस्तुओं की उत्कृष्टता का स्तर भी नीचे गिर जाएगा। तो सिंपल सी बात है, जब किसी को पुरस्कार नहीं मिलेगा या कोई मतलब अवार्ड नहीं दिया जाएगा तो कोई ज़्यादा परिश्रम क्यों करेगा? ठीक है, तो इससे जो उत्कृष्टता है, जो सामाजिक जो वस्तुएं हैं, जो सर्विसेज हैं, उनकी जो एक्सेलेंसी है वो कम हो जाएगी। लाइक आप कह सकते हो क्वालिटी कम हो जाएगी। ठीक है, आप इनका कुल उत्पादन इतना कम रह जाएगा कि सबको बराबर बराबर हिस्सा मिलने पर भी किसी के हिस्से में कुछ नहीं आएगा। अब अगर हम परिणाम की समानता लागू करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे कि परिणाम की समानता लागू करने का एक बुरा प्रभाव ये भी हो सकता है कि उत्पादन का स्तर गिर जाए। जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, जो मतलब प्रोडक्शन का स्तर है, जो लेवल ऑफ प्रोडक्शन है, वो भी कम हो सकता है। कैसे कम हो सकता है, तो यहाँ पे बात को समझिए। जब सबको पता है कि चाहे मैं ज़्यादा मेहनत करूँ चाहे मैं कम मेहनत करूँ, मुझे एक बराबर ही पैसे मिलने हैं, एक बराबर ही संसाधन मिलने हैं, तो कोई ज़्यादा मेहनत क्यों करेगा? उदाहरण के लिए यहाँ पर जैसे कि मान लो एक सोसाइटी है, ठीक है, एक सोसाइटी, मैं आपको बस समझाने के लिए उदाहरण दे रहा हूँ, आपके अपनी तरफ से भी कोई उदाहरण आप लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए एक सोसाइटी है, ठीक है, अब एक सोसाइटी में क्या हो रहा है कि मान लो पांच लोग हैं और टोटल में ए बी सी डी पांच लोग हैं, A B C D E, और टोटल जो उत्पादन है गेहूं का मान लो उत्पादन हो रहा है, तो जो गेहूं है, ठीक है, वो पचास किलो उगाया जाता है, ठीक है, संसाधन के रूप में जो गेहूँ है वो पचास किलो उगाया जाता है।
जैसे कि मान लो गेहूँ उगाया जा रहा है, ठीक है, अब मान लो 50 केजी यानी कि 50 केजी गेहूँ एक समाज में उगाया जाता रहा है जब परिणाम की समानता लागू नहीं है। अब ऐसे में आप देखो कि जैसे कि ए वाला जो व्यक्ति है उसको पच, वो 10 केजी मतलब उसको 10 केजी ही गेहूँ मिला, यानी कि वो अर्न कर पाया अपनी मेहनत से 10 केजी, 10 केजी या 10 किलो उस वो अर्न कर पाया। और बी वाला 15 किलो कर लिया, उसके पास ज़्यादा रिसोर्सेज हो सकते हैं, ज़्यादा ज़मीन हो तो उसने मान लो ज़्यादा गेहूँ उगा लिया, तो मान लो उसके पास 15 किलो गेहूँ आ गया, या उसके पास ज़्यादा वो अमीर वर्ग से आ रहा है तो मान लो उसके पास ज़्यादा है पैसा वगैरह कुछ रिसोर्सेज ज़्यादा हैं तो उसके पास 15 के जी है। इसके अलावा ई वाले के पास बहुत कम है और 7 के जी ही गेहूँ है। तो यहाँ पे हमें असमानता दिखाई देती है, ठीक है, ये असमानता आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। लेकिन जब हम परिणाम की समानता लागू कर देंगे तो हो सकता है कि जो अभी 50 के जी यानी कि जो 50 के जी उत्पादन हो रहा है, इसका उत्पादन का स्तर गिरकर 25 किलो ही रह जाए। हो सकता है, पॉसिबल है, क्योंकि भाई जब सबको पता है कि मुझे ज़्यादा मेहनत करने पर भी उतना ही मिलेगा तो जाहिर सी बात है लोग ज़्यादा मेहनत करना पसंद नहीं करेंगे। तो हो सकता है जो उत्पादन का स्तर है वो कम हो जाए और वो 50 से 25 पर आ जाए। अब ऐसी स्थिति में क्या होगा, मान लो 25 किलो टोटल उत्पादन समाज ने किया, अब ऐसे में सबको बराबर बराबर हिस्सा मिलेगा। अब क्या होगा, 5 5 5 5 और 5, 5 5 किलो सभी को गेहूँ या अनाज दे दिया जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए परिणाम की समानता लागू हो गई, सभी को बराबर बराबर हमने अनाज भी बांट दिया, लेकिन ऐसी स्थिति में बराबर बराबर बांटने पर भी सबके पास बहुत ही कम अनाज या बहुत ही कम साधन आए हैं। मतलब देखिए जब हम असमान मतलब जब आ, आप देख रहे थे परिणाम की समानता नहीं थी तो यहाँ पे हमें असमानता तो दिखाई देती थी, लेकिन फिर भी कम से कम एक ई वाले व्यक्ति के पास भी 7 किलो अनाज था। लेकिन जब हमने परिणाम की समानता लागू कर दी गई कर दी तो सबके पास बराबर तो है लेकिन कम है। तो यहाँ पे बात को समझिए कि परिणाम की समानता से उत्पादन के स्तर में भी कमी आ सकती है, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। सुयोग्य और परिश्रमी परिश्रमी लोगों के साथ अन्याय होगा और प्रोत्साहन की व्यवस्था समाप्त हो जाएगी और पूरा समाज भी निर्धन हो सकता है। तो सिंपल सी बात है, जो योग्य जो या जो अच्छे जो मेहनत करने वाले जो व्यक्ति हैं, जो सुयोग्य व्यक्ति हैं, उनके साथ ये अन्याय होगा परिणाम की समानता अगर लागू की जाएगी तो, क्योंकि इससे प्रोत्साहन जो प्रोत्साहन की जो व्यवस्था है वो समाप्त हो जाएगी और पूरा समाज निर्धन भी हो सकता है। ठीक है, तो I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। ये थी परिणाम की समानता। अब यहाँ पे जो भी हमने बात की दोस्तों परिणाम की समानता में, वो बस ये की कि परिणाम की समानता है क्या। ऐसा नहीं कि मैंने आपको अलग से बताया कि इसका नेगेटिव प्रभाव क्या है, पॉजिटिव प्रभाव क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे जितनी बातें मैंने आपको बताई वो सारी की सारी आपको परिणाम की समानता में लिखना है जब आप आपके एग्जाम में पूछा जाए। तो परिणाम की समानता आपको समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं अवसर की समानता क्या है। अब जो अपॉर्चुनिटी, Equality ऑफ अपॉर्चुनिटी है वो क्या है, तो इसको आप देख लो एक बार। अवसर की समानता, इसमें समान अवसर दिए जाते हैं, समान अवसर की समान अवसर की समानता के का नियम दो स्थितियों में लागू हो सकता है। देखो, समान अवसर दिए जाते हैं। समान अवसर का मतलब आप समझ रहे हैं, इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाती है, बस मेन चीज़ यही है। अवसर की समानता में याद रखना, आपको अवसर जो अपॉर्चुनिटी है वो मिलेगी एक बराबर, सभी व्यक्तियों को एक बराबर अपॉर्चुनिटी मिलेगी। सिंपल सी बात है, अगर सभी व्यक्ति एक एज पूरी कर लेते हैं तो उन सभी को यूपीएससी का एग्ज़ाम देने का देने का मतलब अवसर दिया जाएगा। अब अगर सभी व्यक्ति ग्रेजुएशन पूरी कर लेते हैं तो वो यूपीएससी का एग्ज़ाम दे सकते हैं, या सभी व्यक्ति अगर जो भी उनकी पर्टिकुलर डिग्री है वो हासिल कर लेते हैं तो जो भी संबंधित पोस्ट उन्हें मिल सकती है वो सभी को मिलेगी। तो यहाँ पे अवसर की समानता दी जाती है, ठीक है। तो I hope अवसर की समानता का छोटा सा शब्द आपको क्लियर हो गया होगा, बाकी मैं डिटेल में अभी एक्सप्लेन करूँगा। अब मुख्य रूप से बात को समझिए, क्योंकि हम गहराई से समझ रहे हैं, यहाँ पर बड़े लेवल पे बात कर रहे हैं। तो अवसर की समानता ना दो स्थितियों में दी जाती है। अब वो दो सिचुएशन क्या हैं इसको आप समझ लो। पहला है प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति, दूसरा है गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति। मतलब कॉम्पिटि जब कंपटीशन होता है और जब कंपटीशन नहीं होता तब प्रति तब अवसर की समानता दी जाती है, लागू होती है। अब दोनों स्थितियों को एक बार समझ लेते हैं। अब दोनों स्थितियाँ हैं क्या, इसको एक बार अच्छे से आप समझ लो। देखो, पहली है प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति। वह प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति वह है जहाँ किसी पुरस्कार या सम्मान को पाने के लिए अनेक उम्मीदवारों को एक दूसरे के से आगे निकलने का विशेष प्रयत्न करना पड़ता है। सिंपल सी बात है, कंपटीशन होता क्या है? कंपटीशन में बस आपको एक शब्द समझा रहा हूँ। प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति वो होती है जहाँ पर कंपटीशन होता है। जैसे कि मान लो रेस हो रही है, अब रेस में सिंपल सी बात है, एक ही व्यक्ति फर्स्ट आएगा, दो व्यक्ति तो फर्स्ट आएंगे नहीं, ठीक है। यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी टॉपर है तो सिंपल सी बात है, सभी लोग कंपटीशन करेंगे और एक ही व्यक्ति टॉपर बनेगा। अब मान लो कोई व्यक्ति, कुछ बच्चे कहेंगे भाई तीन व्यक्ति भी तो टॉपर बन सकते हैं, चार व्यक्ति भी तो टॉपर बन सकते हैं एक साथ, अगर एक बराबर मार्क्स आ जाएं तो मान लिया, ठीक है, ठीक। तो बट यहाँ पे होता क्या है, मुख्य रूप से आप ये बात समझिए कि जैसे रेस हो रही है, यूनिवर्सिटी टॉपर है, तो यहाँ पे क्या है, मान लो अगर सौ बच्चे रेस कर रहे हैं तो कितने आ जाएंगे फर्स्ट, ठीक है, चार आ जाएंगे, पाँच आ जाएंगे फर्स्ट, मतलब मैक्सिमम अगर हम देखें तो नब्बे लोग नहीं जीतेंगे, उनको कोई भी पोजीशन नहीं मिलेगी। कंपटीशन में यही होता है, कंपटीशन में यही होता है कि लाखों लोग, आप देख सकते हैं यूपीएससी का एग्जाम देते हैं, ठीक है, लाखों लोग यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, दस लाख लोग, पाँच लाख लोग, आठ लाख लोग जितने भी हैं यूपीएससी का एग्जाम देते हैं नॉर्मली, ठीक है। तो कितने मैक्सिमम जो लोग हैं प्रतिस्पर्धा के कारण क्या होते हैं, वो डिस्क्वालीफाई कर दिए जाते हैं, मतलब एक तरह से मतलब प्रतिस्पर्धा से वो बाहर हो जाते हैं। तो प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति आपको समझ में आ गई, कंपटीशन जब हो तो उसे हम कहते हैं प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति। अब प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अब किस तरह से अवसर की समानता लागू होती है पहले ये समझ लो। तो देखिए, प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता का अर्थ यह होगा कि सभी प्रतियोगियों जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन्हें एक जैसी या लगभग एक जैसी स्थिति में रखकर अपनी योग्यता प्रमाणित करने का अवसर दिया जाए।
जैसे कि किसी खेल में खिलाड़ियों को एक जैसी प्रतिकूल या अनुकूल स्थिति दी जाए। सिंपल सी बात है, प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में जब अवसर की समानता को लागू करते हैं तो अवसर की समानता उस समय कहती है कि सभी को एक जैसी स्थिति, एक जैसा माहौल आप दे दो, माहौल एक जैसा दे दो, या एक जैसी योग्यता प्रमाणित करने के लिए कहा जाता है। जैसे कि मान लो क्रिकेट मैच चल रहा है, ठीक है, अब दो एक्स वाई जेड एक दो टीमें हैं, एक्स वाई जेड एक है और एक ही टीम है ए बी सी, ठीक है, अभी दो टीमें हैं। अब ऐ, ऐसा हो सकता है ना, आप सोच सकते हो कि भाई ए बी जो ये टीम है ए बी सी, इसको इसका जो मैच होगा वो नाइट में हो, और एक्स वाई जेड जो ये जो टीम है इसका जो मैच होगा वो अगले दिन मॉर्निंग में हो। आप ऐसे भी हो सकता है, आप सोच सकते हो। तो ये थोड़ा सा क्या हुआ, असमान हुआ, ठीक है। प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति कहती है एक बराबर स्थिति दी जाएगी आपको, एक बराबर सिचुएशन आपको दी जाएगी, असमानता नहीं होगी यहाँ पर। मतलब अवसर की समानता में जो माहौल है वो एक जैसा होगा। जैसे कि मान लो दो टीमें, अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया एक्स वाई जेड और ए बी सी, ठीक है। अब ए बी सी और एक्स वाई जेड का जो मैच है वो एक ही पिच पर होगा और एक ही दिन में होगा। हाँ, वो बात अलग है अगले दिन भी मैच कराया जाता है, लेकिन यहाँ पे आप बात को समझिए। जैसे कि टॉस होता है, पहले क्या होता है, टॉस होता है। टॉस का मतलब क्या होता है, अगर टॉस एक्स वाई जेड ये वाली टीम जीत जाए, चाहे टॉस ये वाली टीम जीत जाए, तो वो अपने हिसाब से चूज़ कर सकती है कि उसे बैटिंग कब करनी है, पहले करनी है या बाद में करनी है। तो यहाँ पे निश्चित तो है नहीं कि ये जीतेगा टॉस या ये टॉस जीतेगा, तो यहाँ पे सिचुएशन तो बराबर है, टॉस ए बी सी वाली टीम भी जीत सकती है और पहले बैटिंग कर सकती है, और एक्स वाई जेड वाली टीम भी टॉस जीत सकती है। तो स्थितियाँ बराबर दी जा जब दी जाएँ तो जब योग्यता या जो भी मतलब चीज़ें हैं पार्टिसिपेंट को माहौल एक जैसा दिया जाए, चाहे वो प्रतिकूल हो चाहे अनुकूल हो, तो हम उसे कहते हैं कि वो प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता दी जा रही है। आप इसे थोड़ा ऐसे भी समझ सकते हो, जैसे कि मान लो आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने गए, ठीक है, मान लीजिए चलो यूपीएससी ही बहुत बार दे दिया मैंने मतलब उदाहरण आपको। अब मान लो यही एग्ज़ाम आप मान लीजिए देने गए, यूपीएससी का एग्ज़ाम आप देने गए, और अब अब जो एग्ज़ामिनेशन जो हॉल है, अब वहाँ पर आपने देखा कि कुछ चार पांच बच्चे हैं, उनको बहुत अच्छे से फैसिलिटी दी गई है एग्ज़ाम लिखने के लिए, और जितने भी बच्चे हैं नॉर्मली उनको नॉर्मली ट्रीट किया जा रहा है। मतलब पाँच छः लोगों को स्पेशली ट्रीट किया जा रहा है और पाँच और मैक्सिमम जो बच्चे हैं उनको नॉर्मली ट्रीट किया जा रहा है, उनको साधारण डेस्क दी दी गई है। और जो पांच लोग हैं जो मतलब स्वस्थ हैं, ऐसा नहीं कि वो डिसेबल वगैरह हैं, कोई कमी नहीं है, आप जैसे ही हैं बिल्कुल, और उनको बहुत ज़्यादा अच्छी फैसिलिटी दी जा रही है। तो ये क्या हुआ, ये असमानता हुई, ये लागू नहीं हो सकती, ठीक है। ये प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता नहीं होगी। प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति यही होती है कि अगर आप कोई एग्ज़ाम देने गए हैं, ठीक है, अगर आप एग्ज़ाम देने गए हैं तो जितने भी व्यक्ति हैं उन सभी को एक जैसी स्थिति दी जाएगी, एक जैसा माहौल दिया जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि कुछ बच्चों के लिए स्पेशल स्पेशल चीज़ें की जाएंगी और आप कुछ जो मैक्सिमम जो लोग हैं उनके लिए अलग चीज़ें की जाएंगी, ऐसा अलग-अलग कुछ नहीं होगा, सबको एक जैसा अवसर दिया जाएगा, एक जैसा माहौल दिया जाएगा। ऐसे में जो राज्य है उसकी जो स्थिति है वो सीमित होती है। राज्य देखो, देखो जो स्टेट होता है ना, प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता देते, देते समय स्टेट की जो भूमिका है वो ज़्यादा नहीं होती। वो बस ये देखता है कि कोई एक तरह से चीटिंग ना करे। चीटिंग का मतलब आप ये देख सकते हैं कि कोई नियम ना तोड़े मुख्य रूप से। यहाँ पे स्टेट को ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता, बस वो ये देखता है कि कोई नियम ना तोड़े, उसे ज़्यादा कुछ स्पेशल चीज़ें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अभी ये वाला पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा आगे। तो हमने प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति और प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता को समझ लिया। अब हम बात करते हैं गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति की, आखिर ये होता क्या है। देखो, दूसरी ओर कला, कौशल, संगीत, विद्वता, कानून, इंजीनियरिंग और डॉक्टरी इत्यादि के क्षेत्रों में अनेक व्यक्ति अपनी प्रतिभा, परिश्रम एवं निरंतर साधना के बल पर एक साथ प्रतिष्ठा अर्जित कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों जो कॉम्पिटिटिव सिचुएशन थी उसमें आपने क्या देखा कि कुछ ही लोग आगे बढ़ते हैं, कुछ ही लोग मतलब जीतते हैं। लेकिन यहाँ पे गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में ऐसा नहीं होता। यहाँ पे एक साथ अनेक लोग, अनेक व्यक्ति वो कला या वो डिग्री हासिल कर सकते हैं अपनी योग्यता के अनुसार। मतलब आप देख देखते हैं कि एक साथ अनेक लोग डॉक्टर बन सकते हैं जो जिन्होंने डिग्री हासिल कर ली है, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं आईएएस बनने की, तो नहीं, आईएएस में आपको कंपटीशन देना पड़ता है। सभी लोग आईएएस का एग्ज़ाम देने वाले या जो जिनके पास ग्रेजुएशन है तो वो एलिजिबल नहीं होते कि वो आईएएस बनेंगे। वो पहले कंपटीशन क्रैक करें, उसके बाद जो रैंक आएगी कंपटीशन के हिसाब से, उसके हिसाब से पोस्ट दी जाती है। लेकिन डॉक्टर, इंजीनियरिंग, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप अपनी योग्यता को मतलब डेवलप कर लेते हो, अपनी सक्ष अपने आप को सक्षम बना लेते हो, वो डिग्री हासिल कर लेते हो, तो आप आपके अंदर वो कला मान ली जाती है कि आ गई है और वो वो नाम आपको दे दिया जाएगा, आप डॉक्टर बन जाओगे, आप इंजीनियर बन जाओगे। तो यहाँ पे क्या है, कंपटीशन नहीं है। हालांकि अब वो बात अलग है, आप बहुत बच्चे कहेंगे एंट्रेंस एग्जाम में कंपटीशन होता है, अच्छा कॉलेज वगैरह नहीं मिलता, ये वो वो सारी बातें अलग हैं। लेकिन यहाँ पे आप ये मानिए कि एक साथ बच्चे जो जो हैं वो यहाँ पर बैठकर जो भी मतलब पोस्ट है, जो भी कला है, वो हासिल करते हैं। एक उदाहरण यहाँ पे मैं और दूंगा, जैसे कि मान लो क्रिकेट मैच हो रहा है। क्रिकेट मैच में क्या देखते हो आप कि एक ही टीम जीतेगी, दो टीमें हैं तो एक टीम जीतेगी, एक टीम हारेगी। लेकिन जब स्कूल है तो स्कूल में ऐसा भी तो हो सकता है कि सौ बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं, स्कूल का एग्ज़ाम है, सौ बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं और सौ के सौ बच्चे पास हो जाएं। तो यहाँ पे ऐसा कोई वैसा वाला कंपटीशन नहीं हुआ कि किसी को हारना भी पड़े। तो I hope यहाँ तक थोड़ी बातें आपको समझ में आ रही है। गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति आपको समझ में आ गई। अब इस स्थिति में अवसर की समानता का अर्थ यह है कि इसमें राज्य से यह आशा की जाती है कि वह व्यक्तियों को उत्कृष्टता अर्जित करने में ठोस सहायता देगा। उदाहरण के लिए राज्य को सब लोगों के लिए उचित जीवन यापन, स्वास्थ्य रक्षा, शिक्षा और उन्नति के समान अवसरों की व्यवस्था करनी चाहिए। अब देखो, अब ये जो गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति है, इसमें ना राज्य को कुछ चीज़ें, स्टेट जो सरकार है उसको कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं।
जैसे कि सबसे बड़ी चीज़ व्यवस्था करनी है कि जो व्यव-, जो जैसे कि मान लो सभी व्यक्तियों को शिक्षा मिल सके, इसके लिए स्कूल खोलने पड़ते हैं सरकार को, ताकि कोई बच्चा ये ना कहे कि मैं डॉक्टर इसलिए नहीं बन पाया क्योंकि मेरे लिए स्कूल नहीं खोला गया, मेरे लिए गवर्नमेंट स्कूल अवेलेबल नहीं था और मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं प्राइवेट अफोर्ड कर पाता। तो यहाँ पे गैर प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में अवसर की समानता को लागू करते समय सरकार को कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं कि सरकार अवसर दे रही है, सरकार ने पढ़ने का सभी को अवसर दिया है कि आप सभी पढ़ सकते हो और अगर आप अच्छा स्कोर करते हो, आपके अंदर योग्यता है तो आप आगे बढ़ सकते हो। I hope दोस्तों यहाँ तक आपको काफ़ी बातें समझ में आ गई होंगी। अभी हम सकारात्मक कार्यवाही को भी समझेंगे, लेकिन उससे पहले अब हम बात करते हैं samtawad की। देखिए यहाँ यहाँ तक हमने परिणाम की समानता को समझ लिया और अवसर की समानता को काफ़ी अच्छे से समझ लिया। जितनी भी बातें, जितनी भी नोट्स हैं यहाँ पर वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन सभी को आप नोट डाउन कर लें तो काफ़ी बेटर रहेगा आपके लिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात कर लेते हैं samtawad की। इसके बाद हम बात करेंगे सकारात्मक कार्यवाही की, इंपॉर्टेंट है वो भी। तो सकारात्मक कार्यवाही से पहले बात करते हैं samtawad है क्या। देखो सिंपल सी बात है, आप बहुत आसा-, आसानी से समझ जाएंगे। जो लोग समाज में शक्ति, धन संपदा और पद प्रतिष्ठा से जुड़ी विषमताओं को कायम नहीं रखना चाहते, उनके दृष्टिकोण को samtawad के, की संज्ञा दी जाती है। सिंपल सी बात है, जो समाज में समानता लाना चाहते हैं उनको हम कहते हैं samtawad, उनके विचारों को कहते हैं संपत-, samtawad. सिंपल सी बात आप ऐसे समझ सकते हैं, जो लोग समाज में शक्ति, धन संपदा और पद प्रतिष्ठा से जुड़ी जो असमानताएं, विषमता मतलब असमानताएं हैं, इनको खत्म करना चाहते हैं, असमानता को हटाना चाहते हैं, उनके विचार को हम कहते हैं samtawad. समतावादी, samtawad ऐसी व्यवस्था का समर्थन करता है जिसमें समर्थ और संपन्न वर्गों के साथ-साथ निर्बल, निर्धन और वंचित वर्गों को भी अपने विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियां और प्राप्त अवसर प्राप्त हों। ठीक है, samtawad तात्विक न्याय व सामाजिक न्याय का समर्थक, समर्थन करता है। सिंपल सी बात है, samtawad ये जो Egalitarianism के का जो विचार है वो उनका मानना है कि जो संपन्न वर्ग, जो, जो समर्थ वर्ग है, अमीर वर्ग है, उसके साथ साथ गरीब लोगों का भी विकास होना चाहिए। ऐसी परिस्थितियां पैदा की जाएं कि गरीब लोग भी अपना विकास कर सकें, वो भी समाज की मुख्य धारा के साथ जुड़ सकें, वो भी, आ, एक अच्छे लेवल पर आ सकें, उनकी भी आर्थिक स्थिति अच्छी हो सके, सामाजिक स्थिति अच्छी हो जाए। samtawad जो है वो तात्विक न्याय की बात करता है। तात्विक न्याय का मतलब और सामाजिक न्याय का मतलब ये है कि सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें करनी चाहिए निर्बल और कमज़ोर लोगों के लिए, जैसे कि सरकारी स्कूल खोलना या आ, कुछ आरक्षण जैसी व्यवस्था भी कर सकती है सरकार। तात्विक न्याय के अंतर्गत जो गरीब निर्बल निर्धन वर्ग है उसको सब्सिडी भी दी, दी जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें samtawad की विचारधारा के अंतर्गत आती हैं। यहाँ तक हमने काफ़ी बातें समझ ली। अब हम बात करते हैं सकारात्मक कार्यवाही की। इंपॉर्टेंट है, ये आपके चैप्टर में ही ऐड है, ठीक है, ये आपकी यूनिट में ही ये बातें भी, ये भी टॉपिक ऐड है। तो देखिए सकारात्मक कार्यवाही, अफर्मेटिव एक्शन है क्या?
अब अफर्मेटिव, देखिए दोस्तों कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि सर आप कैसे मतलब कुछ टॉपिक आपके रह गए हैं या मिले जुले टॉपिक हैं, तो आप ऐसा कुछ ना सोचें, ठीक है। आपको पूरी तरह जो आपको पढ़ना है वही पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, मिले जुले कुछ नहीं, सारी बातें आपको एक ही वीडियो में कवर की जा रही हैं आपके लिए। सकारात्मक कार्यवाही क्या है? देखिए सिंपल सी बात है, वह कार्यवाही जिसमें लोगों को नियुक्त पदोन्नति या नियुक्ति या पदोन्नति या शिक्षा संस्थाओं में प्रवेश इत्यादि करते प्रदान करते समय किसी पिछड़े हुए समूह को, जैसे कि स्त्रियों, अश्वेत लोगों, अनुसूचित जातियों या जनजातियों को विशेष रियायत दी जाती है ताकि अतीत में उनके साथ जो भेदभाव हुआ है, जो अन्याय हुआ है, उसकी क्षतिपूर्ति या जो क्षति है वो पूरी की जा सके। सिंपल सी बात है, जैसे कि कुछ वर्ग हैं समाज में, कुछ वंचित वर्ग होता है, जैसे कि स्त्री है, जो कुछ पिछड़े हुए वर्ग हैं, जब उनके लिए कुछ स्पेशल प्रावधान कर दी, कुछ विशेष प्रावधान कर दिए जाते हैं, उनको कई सारी छूट दे दी जाती है, रियायत दे दी जाती है कई सारी चीज़ों में, जैसे कि उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था कर दी जाए, तो इसे हम कहते हैं अफर्मेटिव एक्शन। देखो अफर्मेटिव एक्शन का मतलब यह है कि आ, कुछ लोग हैं, जैसे कि आ, अमेरिका वगैरह में आप देखोगे अश्वेत लोग हैं, भारत में अनुसूचित जाति या जनजातियों के लोग हैं, स्त्रियाँ हैं जो लंबे समय से जिनके साथ अन्याय हुआ है, तो जब उनको उस अन्याय से उबरने के लिए, समाज की मुख्यधारा से जोड़ने के लिए कुछ कुछ रियायत के रूप में आरक्षण जैसे प्रावधान कर दिए जाएँ उनके लिए, शिक्षा संस्थाओं में प्रवेश के लिए उनको कुछ छूट दे दी जाती है या कुछ पदोन्नति के समय उनको कोई छूट दे दी जाए, रियायत दे दी जाए, तो इसको हम सकारात्मक कार्यवाही कहते हैं। तो सकारात्मक कार्यवाही आप भारत में देख सकते हैं, भारत में ऑलरेडी लागू है, आप देख सकते हैं कि आरक्षण व्यवस्था जो है वो एक तरह से भारत में सकारात्मक अफर्मेटिव एक्शन को ही दर्शाता है। अब यहाँ पे भारत में अफर्मेटिव एक्शन किस तरह का है, इसमें आप देखिए क्या बातें आपको पढ़नी है, तो यहाँ पे आप देखिए उल्टा भेदभाव। अब ये जो सकारात्मक कार्रवाई है, कई लोगों का मानना है, स्पेशली जो ऊंची जाति के जो लोग हैं या जो नॉर्मली जो जनरल कैटेगरी के जो वर्ग हैं, उनका मानना है कि जो सकारात्मक कार्यवाही या आरक्षण की जो व्यवस्था है ये भेदभाव है। भेदभाव का मतलब ये है कि कि कई बार जिन व्यक्तियों को आरक्षण मिला है उनसे ज़्यादा मार्क्स आने पर भी जनरल कैटेगरी या जो उच्च जाति के लोग हैं उन्हें उस पद पर नियुक्ति नहीं मिल पाती। तो ऐसे में इसे उल्टे भेदभाव के रूप में भी कई बार देखा जाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि भारत में आरक्षण प्रणाली पहले केवल एक या दो दशकों के लिए अपनाई गई थी, लेकिन इसे लगातार आगे बढ़ाया जाता रहा, क्योंकि कई बार हमें सामाजिक और राजनीतिक आवश्यकताएँ पड़ी और ऐसा भी देखा गया कि बहुत सारे वर्ग आज भी वंचित हैं आरक्षण की व्यवस्था से, तो इसलिए भी इसे लंबे समय से हर मतलब हमेशा ही इसे आगे बढ़ाया जाता रहा, तो इसलिए इसे उल्टे भेदभाव के रूप में भी देखा जाता है। और आज कई जो ऊंची जातियाँ रही हैं वो भी इसकी मांग कर रही हैं, जैसे कि आज देख सकते हैं आप जो कई प्रभुत्वशाली जातियाँ रही हैं, पटेल, मराठा, जाट, इनके द्वारा भी आरक्षण की मांग हो रही है। इसके साथ ही प्रतिभा पलायन। अब प्रतिभा पलायन, अब क्योंकि कई बार आरक्षण जैसी व्यवस्था से कई लोग डीमोटिवेट हो जाते हैं कि हम अगर उतना अच्छा करेंगे तब भी हमें मतलब कोटा व्यवस्था के कारण अच्छा स्कोर करने पर भी उस जो मतलब काफ़ी योग्य व्यक्ति हैं, जो जो कोटा कैटेगरी में नहीं आते, जो आरक्षण की व्यवस्था में नहीं आते, उन्हें कई बार थोड़ा डिमोटिवेशन लगता है, वो हताश हो जाते हैं और इसलिए जब उन्हें लगता है कि उन्हें अच्छे नंबर पर भी एक अच्छी नौकरी नहीं मिल पाएगी तो इसलिए वो विदेशों में अपनी प्रतिभा ले जाते हैं। तो प्रतिभा जो टैलेंट है उसका पलायन, एक माइग्रेशन हो जाता है। हालाँकि फिर भी ये संविधान के विरुद्ध नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, भारत में ये जो सकारात्मक व्यवस्था है वो संविधान के विरुद्ध नहीं है, संविधान में साफ तौर पर ऐसी व्यवस्था की गई है। यदि संविधान जाति, रंग और पंथ के बाद भी सभी को समान अधिकार देने के लिए समान समाज के वंचित वर्गों को योग्य में योग्यता में कुछ छूट प्रदान करता है तो वह समाज की ओर अधिक लोकतांत्रिक बनाने के प्रति एक महत्वपूर्ण कदम है। तो देखिए दोस्तों, जो जो संविधान में जो प्रावधान किए गए हैं, जो भी मतलब थोड़ा सा स्पेशल मतलब जो वंचित वर्ग है उसको थोड़ा विशेषाधिकार देने के लिए जो प्रावधान वगैरह किए गए हैं, वो एक तरह से लोकतांत्रिक बनाने के प्रति एक महत्वपूर्ण कदम है। आप देख सकते हैं कई सारे ऐसे प्रावधान हैं, आर्टिकल्स हैं, जिसमें सरकार को ये भी कहा गया है कि सरकार स्त्रियों के लिए, बच्चों के लिए विशेष प्रावधान बना सकती है। तो वो सब सकारात्मक कार्यवाही के रूप में आप उसे भी थोड़ा देख सकते हो। तो वहाँ पर क्या है, संविधान, ये सारी चीज़ें संविधान के विरुद्ध नहीं, ये सारी चीज़ें लोकतंत्र को और मजबूत बनाने के के लिए एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में आप इसे देख सकते हो। हालाँकि इसमें और ज़्यादा सुधार होने की आवश्यकता है। हालाँकि कई देशों में सकारात्मक कार्रवाई को इसलिए निषेध माना जाता है क्योंकि यह सामाजिक विभाजन को बढ़ावा देती है, परंतु भारत में ऐसा नहीं है क्योंकि यहाँ सामाजिक रूप से पिछड़े समुदाय, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं पिछड़े वर्ग के साथ साथ आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए भी आरक्षण की व्यवस्था है, जो संविधान के विरुद्ध में ना होकर बल्कि भारतीय संविधान को और अधिक लोकतांत्रिक एवं प्रासंगिक बनाती है, जबकि दूसरी ओर भारतीय समाज और संस्कृति को समानता के सिद्धांत की ओर समीप ले जा रही है। तो देखिए दोस्तों, संविधान में ये जो चीज़ें हैं, कई बार हम देखते हैं कि सकारात्मक कार्रवाई को हम लोग खुद ही कई बार या कई सारे जो देश हैं वो निषेध मानते हैं। सकारात्मक जो अफर्मेटिव एक्शन जिसके तहत आरक्षण जैसी व्यवस्था की जाती है तो इसे निषेध माना जाता है, इसे बेकार माना जाता है। लेकिन फिर भी भारत में अगर हम देखें तो इसे हम पूरी तरह बेकार नहीं मान सकते, क्योंकि देखिए भारत में बहुत बड़ा जो समुदाय रहा है उसे लंबे समय से वंचित रखा गया है। स्त्रियाँ, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या जो गरीब वर्ग है तो उन्हें काफ़ी लंबे समय से वंचित रखा गया है कई सारी चीज़ों से, तो इसलिए भी अफर्मेटिव एक्शन ज़रूरी हो जाता है या जो सकारात्मक कार्यवाही है वो। इसके साथ ही भारत में जो आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं उन्हें भी आरक्षण जैसी सुविधा देने का प्रावधान किया गया है। जैसे 10% का आरक्षण आप देखेंगे 2019 में लाया गया था आर्थिक रूप से जो वीकर सेक्शन था उनके लिए। तो ये सारी चीज़ें एक सकारात्मक कार्रवाई के अंतर्गत की गई हैं जो कि संविधान के विरुद्ध नहीं मानी जाती हैं, जो कि एक तरह से भारतीय लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए लाई गई हैं। हालाँकि फिर भी दोस्तों इसमें काफ़ी सुधार की आवश्यकता है। हालाँकि हम यहाँ पे आरक्षण का ये नहीं पढ़ रहे कि आरक्षण सही है गलत, हम इसे ये नहीं पढ़ रहे, लेकिन फिर भी अफर्मेटिव एक्शन जो भारत में है इसमें सुधार की आवश्यकता है ताकि जो मेन जो कमज़ोर वर्ग है हकीकत में वो इसका लाभ उठा सके, ना कि कोई ऐसा वर्ग जो जो मतलब अमीर है या जो उच्च मतलब जिसके जो संपन्न है वो, ना कि वो। आई होप आपको सारी बातें यहाँ तक क्लियर हो गई होंगी और इसके तहत आपकी ये जो यूनिट थी पूरी तरह ख़त्म होती है और इस यूनिट को हमने पूरी तरह पढ़ लिया। आई होप सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.